Hi guys, welcome to my YouTube channel. तो आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ मैजिकल जेल, जो कि हमारे आईलैशेस को और भी ज़्यादा ग्रो करेगा और आईब्रोज़ को बहुत ही ज़्यादा थिकर बनाएगा। तो इसकी रेमेडी स्टार्ट होती है। सबसे पहले मैंने लिया कैस्टर ऑयल और इसको मैंने एक टेबल स्पून ही लिया है। ये आईलैशेस की ग्रोथ को इन्हेंस करता है और उसको बहुत ही ज़्यादा थिकर बनाता है। और हमारा सेकंड मैजिकल इंग्रेडिएंट है कोकोनट ऑयल, और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। जो हमारे आईलैशेस होते हैं उसके बाल जो टूट के गिर जाते हैं उसको गिरने से बचाता है। एक टेबल स्पून ही लिया। और इसके अलावा थर्ड जो इंग्रेडिएंट है वो है वैसलीन। ये हमारे आईलैशेस को बहुत ही ज़्यादा मॉइस्चराइज़ करता है और ड्राई और डैमेज होने से बचाता है। आप अकेले वैसलीन को भी यूज़ कर सकते हो अपने आईलैशेस और आईब्रोज़ के ऊपर। जस्ट आपको मस्कारा का जो होता है वो ब्रश, उससे आपको रात को सोने से पहले अप्लाई करना होता है। अगर आप थर्टी डेज़ रेगुलर इसको यूज़ करोगे तो आपको विजिबल रिजल्ट दिखने लगेगा। लेकिन ये जो मैं बनाने जा रही हूँ ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है, आपको सेवन डेज़ में ही बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और ये है रोज़मेरी एसेंशियल ऑयल। ये हेल्प करता है जो हमारे आईलैशेस की हेयर ग्रोथ है उसको नेचुरली प्रमोट करता है, जिससे हमारे आईलैशेस की ग्रोथ और ज़्यादा इन्हेंस होती है। और इसको हम सिर्फ थ्री ड्रॉप ही यूज़ करेंगे। और नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है टी ट्री एसेंशियल ऑयल। इसको भी हम सिर्फ थ्री ड्रॉप ही यूज़ करेंगे क्योंकि ये एसेंशियल ऑयल है। तो हमारा नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है विटामिन ई। ये कैप्सूल है और इसका प्राइस अप्रॉक्सीमेटली ट्वेंटी रुपीज़ होगा और ये बहुत ही ज़्यादा काम आता है हर hairgrowthremedy में। तो मैंने बस इसको सिंपल सा आप पिंच करके भी काट के या किसी भी तरह इसको डाल सकते हैं। तो मैंने इसमें सिर्फ दो कैप्सूल ही यूज़ किए हैं। और अगर मैं इसकी बेनिफिट की बात करूँ तो ये एक नेचुरल कंडीशनर की तरह काम करता है हमारे आईलैशेस और आईब्रोज़ के हेयर के ऊपर, और ये उसको स्ट्रॉन्ग और हेल्दी भी बनाता है। और ये बहुत ही ज़्यादा थिक होता है। तो अगर आपके पास और चीज़ें नहीं हैं, वैसलीन भी नहीं है, तो आप सिंपली इसको भी कट करके अपने आईलैशेस के ऊपर यूज़ कर सकते हो। सर्दी के मौसम में हम विटामिन ई को बहुत ही ज़्यादा यूज़ में ला सकते हैं हमारी स्किन केयर और हेयर केयर रेमेडी में। और ये क्योंकि बहुत ज़्यादा थिक होता है तो आप इसको अकेले को भी यूज़ कर सकते हो अपने आईलैशेस के ऊपर। तो हमारा जो नेक्स्ट की इंग्रेडिएंट है वो है एलोवेरा जेल। ये हमारे आईलैशेस और आईब्रोज़ को बहुत ही ज़्यादा वॉल्यूम देता है, जिससे कि वो बहुत ज़्यादा थिकर और लॉन्गर लगते हैं। तो ये एक टेबल स्पून ही लेना है। तो आप देख सकते हो मेरा एलोवेरा जेल प्रॉपरली ख़त्म हो गया। तो जितना भी बच गया मैंने उसको निकाल निकाल के एक टेबल स्पून प्रॉपर पूरा करके अपने इस जेल में मिक्स कर लिया अच्छे से। तो थोड़ा टाइम लग गया निकालने में क्योंकि वो ऐसी ही इसकी पैकेजिंग है। तो इसको साइड पे रखने के बाद मैंने जितने भी हमारे इंग्रेडिएंट हैं उनको सभी को अच्छे से मिक्स करने की कोशिश की।
पहले तो मुझे लगा कि इसको मिक्स करने में थोड़ा टाइम लग जाएगा क्योंकि मैंने सारे के सारे ऑयल ही यूज़ किए हैं, दो तीन चीज़ों को छोड़कर। पर बस पाँच और दस सेकंड के बाद आप देख सकते हो इसकी जो फॉर्म है वो एकदम जेल फॉर्म में आ गई है और ऐसे लग रहा है जैसे कोई क्रीम बनी है। और अगर मैं इसकी स्मेल की बात करूँ तो बहुत ही ज़्यादा फ्रेश थी। तो सारे के सारे इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करने के बाद हम इसको स्टोर करेंगे किसी भी तरह के कंटेनर में ताकि हम इसको फ्रिज में रख सकें और ज़्यादा टाइम तक हम इसको यूज़ भी कर सकें, क्योंकि हमने इसमें किसी भी तरह का प्रिजर्वेटिव वगैरह नहीं यूज़ किया है, ना कोई केमिकल यूज़ किया है। तो हम इसको फ्रिज में ही रखेंगे ताकि हम इसको ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कर सकें। इसको आप स्टोर करने के लिए किसी भी तरह के मस्कारा के खाली बॉटल की यूज़ कर सकते हो, क्योंकि उसमें जो ब्रश होता है उससे आप इजीली अपने आई लैशेज़ पे लगा सकते हो। और अगर मैं क्वांटिटी की बात करूँ तो सारा का सारा जितना भी इंग्रेडिएंट था वो सारा का सारा एक में ही आ गया, मुझे अलग से स्टोर करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ी। और ये इतना सारा है कि आपके कम से कम थ्री मंथ आराम से निकल जाएंगे। बस कंडीशन ये है कि आपको इसको अपने फ्रिज में रखना पड़ेगा, क्योंकि हमने इसमें किसी भी तरह का कोई भी केमिकल वगैरह नहीं यूज़ किया है। जैसे कि जो मार्केट के प्रोडक्ट होते हैं उसमें वो कितने सारे केमिकल यूज़ करते हैं, ताकि अगर हम प्रोडक्ट को बाहर भी रखें तो भी वो ख़राब ना हो। विंटर सीज़न में हम इसको बाहर भी रख सकते हैं क्योंकि टेम्परेचर वो बहुत ही ज़्यादा लो होता है, तो जो हमारे इंग्रेडिएंट है वो सेफ़ ही रहेंगे विंटर सीज़न में। तो मैंने जितने भी इंग्रेडिएंट इस जेल में यूज़ किए हैं वो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं हमारे जो आई लैशेज़ और आईब्रोज़ की हेयर की ग्रोथ के लिए होते हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना और कमेंट भी करना। Thank you so much for watching my video.